हेलो दोस्तों, आज शेयर करने वाली हूँ मैं आपके साथ Mirchi ka Achar की रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से मोटी वाली मिर्ची ली है, आप थोड़ी पतली आती हैं वो भी ले सकते हो, लेकिन ये वाली मिर्चियाँ क्या है कम तीखी होती हैं, इसलिए मैंने अचार के लिए ये वाली मिर्चियाँ यूज की हैं। अब हर मिर्ची को मैं इस तरीके से चाकू की मदद से कट लगाती हुई दो हिस्से कर लूँगी। तो इस तरीके से अपनी सारी मिर्चियाँ कट करनी है। इधर मैंने सरसों जो होती है काली वाली सरसों, उसको मैंने दरदरा इस तरीके से पीस लिया था। उसके बाद यहाँ पे मैंने सौंफ ली है, एक चम्मच मैंने सौंफ ली है यहाँ पे, उसका ही आधा चम्मच मैंने लिया है अजवाइन। उसके ही थोड़ा सा हम मैं आधी से आधा चम्मच मैं लूँगी इसमें मेथी दाना। इससे मेथी दाना ज़्यादा नहीं लेना, इससे अचार कड़वापन आ जाता है। तो इसको भी मैं मिक्सी जार में डाल के थोड़ा सा दरदरा पाउडर बना लूँगी। उसके बाद यहाँ पे जो मिर्चियाँ ली थी वो सारी ही कट चुकी हैं। इस तरीके से कट लगा के हम इसको एक साइड में रख लेंगे। अब तैयारी करेंगे मसाले की। तो हमने जो सरसों पीसी थी उसमें हम जो और भी मसाला पीसा था, सौंफ, अजवाइन और मेथी दाना, इसको इस तरीके से मिक्स कर देंगे। इसमें हम टेस्ट के अनुसार आप नमक डाल दीजिएगा। उसके बाद ही हम इसमें डालने वाले हैं एक चम्मच हल्दी पाउडर। इससे मिर्ची का में कलर भी बहुत अच्छा आ जाता है। तो इस तरीके से हम इसको भी अच्छे मसालों को भी इसमें मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे मैं दो चम्मच डालने वाली हूँ सरसों का तेल, जिससे कि हमारा Mirchi ka Achar जल्दी ख़राब नहीं होगा, जो ड्राइनेस है वो भी ख़त्म हो जाएगी। तो इस तरीके से हम अचार डालने के बाद इसको उसके बाद यहाँ पे मैं नींबू का रस डालने वाली हूँ। इससे Mirchi ka Achar में खट्टापन आ जाएगा और मिर्चियाँ जल्दी से पक जाएँगी, सॉफ्ट हो जाएँगी। इसलिए हम इसमें नींबू का रस भी डालेंगे। अब इस मसाले को हम अच्छे से मिक्स इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। मसाला हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है, सारे मसाले आपस में अच्छे से मिल चुके हैं। तो हमने जो मिर्चियाँ काट के रखी हुई थी वो भी अब मैं इसमें ऐड कर दूँगी, जो कि काट के रखी हुई थी। तो यहाँ पे जो मिर्चियाँ ली हैं वो देखिए सारी मैं इसमें अच्छे से डाल दूँगी। अब जो हमारा मसाला बनाया उसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी, इससे सारा मसाला हमारा मिर्चियों पे अच्छे से चिपक जाएगा। ड्राई, अगर ड्राई मसाला होता है हम इसमें कुछ नहीं डालते तो मसाला नहीं चिपकता है, लेकिन ये देखिए मिर्चियों पे मसाला अच्छे से चिपक चुका है। तो हम इसको अब मैं दो दिन के लिए चौड़े बर्तन में डाल के रखूँगी। इससे हमें ऊपर नीचे चलाना पड़ेगा इसको, जिससे जब तक मिर्चियाँ सॉफ्ट नहीं हो जाती हम इसको चौड़े बर्तन में कवर करके दो दिन तक रखेंगे। आप चाहो तो अभी भी खा सकते हो, ऐसा नहीं है तुरंत डालने के बाद भी खा सकते हो, लेकिन जैसे जैसे मिर्चियाँ जल्दी से पकती जाएंगी इनका स्वाद और बढ़ता जाएगा। तो तैयार है हमारा Mirchi ka Achar। बहुत ही आसान रेसिपी, फटाफट से बन जाती है। आप पूरी सर्दियाँ इनको आराम से बना के कभी भी खा सकते हो। अगर मेरी वाली रेसिपी पसंद आए मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर जरूर करिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरी Mirchi ke Achar की रेसिपी कैसी लगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। जब तक के लिए बाय।